Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit. और आज हम आपके AFCAT examination की रीजनिंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो कि है क्लासिफिकेशन, जिसको कि Odd One Out भी बोलते हैं। ठीक है, हम इस टॉपिक पर आज क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। इससे पहले हम प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पर हम एक वीडियो ऑलरेडी कवर कर चुके हैं इसी टॉपिक पर। इसमें बस आप ये सीख जाएँ कि हमको आंसर किस तरीके से एलिमिनेट करके फाइंड आउट करना है, तो कोई भी क्वेश्चन आए आप उसको आसानी से कर लेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। एंड बिफोर स्टार्टिंग, इसी टाइप की वीडियोस आगे जो आएंगी उनको पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस को एक्टिव कर लीजिए। राइट, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, जो कि AFCAT 1 2013 में पूछा गया था। देखो ऑप्शंस क्या है, Virgo, Pisces, Cancer and Orion. तो देखो अब इनको देख के हमको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि भाई ये क्या है। यदि आपको इनके बारे में नहीं पता है और पता है तो आंसर आपके सामने है, फिर आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो देखो ये विर्गो, पिस्कस एंड कैंसर, ये आपकी राशियां हैं। जो हम ये नामों की जो राशि होती है ना, ये ज्योतिष शास्त्र में जो होता है लाइक मेष, कन्या, इस तरीके से जो ये राशियां होती हैं, तो ये राशियां हैं जो बारह राशियां होती हैं, ये राशियां हैं। लेकिन ओरियन क्या है, ये जो हमारे स्काई में ये तारे का, ये स्टार का एक ग्रुप होता है, उसकी पोजीशन होती है, ठीक है, उसको ओरियन बोलते हैं। तो देखो ऑप्शन नंबर ए, बी और सी ये किस चीज़ का ग्रुप है, ये है राशियों का ग्रुप, ठीक है। और ओरियन जो है ये तारा है, ये स्टार है, स्टार का ग्रुप है। तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। ये इस क्वेश्चन की क्लास की कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। ऑप्शन नंबर ए, बी और सी ये बोल रहे हैं कि भाई हमने एक ग्रुप बनाया हुआ है जो कि है राशियों का, तो ऑप्शन नंबर डी उसमें फिट नहीं बैठ रहा है, क्योंकि ऑप्शन नंबर डी जो है वो राशि नहीं है, राइट। तो हमारा आंसर क्या होगा, option number D is your right answer. ठीक है, अपने आंसर्स आप कमेंट बॉक्स में लिखते हुए जाओ और इन वीडियोस को आप प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करते हुए जाना। देखो यदि आप लाइक और शेयर करोगे तो मैं आपको ऐसा और भी कंटेंट प्रोवाइड करवाऊंगा, मैं आपकी खूब अच्छे से प्रैक्टिस करा दूंगा, जिससे कि आपका इस टॉपिक पर बहुत अच्छा कमांड बन जाएगी, बहुत अच्छा कंट्रोल बन जाएगा, राइट। देखो क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, जो कि उसने AFCAT 1 2014 में पूछा है। देखो क्या है options, wheat, rice, mustard and gram. सबसे पहले हमको यही काम करना है, चार ऑप्शंस को देखना है पहले, ये नहीं कि भाई वीट को लेकर बैठ के और इसमें दिमाग लगाए जा रहे हैं। चार ऑप्शंस को अपने दिमाग में स्कैन करो, जैसे ही स्कैन करोगे फोर्टी परसेंट क्वेश्चन उसी में आपका सॉल्व हो चुका होगा, आपको क्लू मिल जाएगा कि कहाँ जाना है, किस चीज़ की ये बात कर रहा है। ठीक है, तो देखो wheat, rice, mustard and gram, इनसे हमको ये पता चल रहा है कि ये ईडेबल थिंग्स हैं, खाने की हमारी चीज़ें हैं जो कि हम डेली लाइफ में हम खाते हैं, फूड का पार्ट है। लेकिन ये फूड की तो बात कर रहा है, ये तो एक ग्रुप बन रहा है कि हाँ भाई ये फूड का है, लेकिन इसमें भी कुछ और ग्रुप बन रहा होगा, इस फूड में भी कुछ और ग्रुप बन रहा होगा और उसमें से जो एक ऑप्शन होगा वो उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा होगा, तो हमको वो फाइंड आउट करना है। तो चलिए अब देखते हैं कि इनमें से तीन ऑप्शंस किस क्लास से बिलोंग करते हैं। तो देखो वीट, वीट का आटा बनता है, राइस, राइस का भी आटा बनता है, ग्राम, ग्राम का भी आटा बनता है। ठीक है, इन तीनों के फ्लोर बनते हैं और हम खाते हैं उसको, रोटियाँ बनाते हैं।
लेकिन मस्टर्ड का ऑयल बनता है, राइट। तो देखो यदि हम ये वाली क्लास लगाएं कि ऑप्शन नंबर ए, बी और डी ये फ्लोर मेकिंग चीज़ें हैं, इनका आटा बनता है, इनकी हम रोटियां बनाते हैं, तो ये जो ग्रुप बन रहा है, ये जो क्लास बन रही है, उसमें मस्टर्ड सेटिस्फाई नहीं कर रहा है because इससे तेल बनता है, राइट। तो देखो एक लॉजिक तो ये हुआ, एक क्लास तो ये हुई, लेकिन इसके अलावा और भी क्लास लग सकती है, और भी कोई लॉजिक लग सकता है, और जो मोस्ट अप्रोप्रिएट होगा वो हमको चूज़ करना है, वो हमारा आंसर होगा। ओके, अब चलिए देखते हैं और कौन सी क्लास इस पर लग सकती हैं। देखो यदि हम गौर से देखें तो वीट, मस्टर्ड एंड ग्राम ये हैं रबी की फसलें, ये रबी क्रॉप है, राइट। जबकि राइस खरीफ की क्रॉप है। ये रबी क्रॉप की कैटेगरी रबी क्रॉप के ग्रुप से बिलोंग कर रहे हैं, जबकि राइस खरीफ से बिलोंग कर रहा है। तो ये इस ग्रुप को सेटिस्फाई कर रहा है क्या, रबी ग्रुप को सेटिस्फाई कर रहा है क्या? नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और यही हमारा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होगा। देखो पहला वाला जो हमने लॉजिक लिया था आटे और तेल वाला, वो इसके सामने फीका पड़ रहा है। फीका लग रहा है, नहीं लग रहा है आपको? मोस्ट अप्रोप्रिएट ज़्यादा सेंसिबल कौन सा लग रहा है? ये वाला लग रहा है। ऑप्शन नंबर ए, सी और डी ये बोल रहे हैं कि भाई हमने ग्रुप बनाया हुआ है जो कि है रबी की फसलों का ग्रुप, और जबकि राइस है खरीफ की फसल, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B rice. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है जो कि उसने एफ कैट वन टू थाउजेंड थर्टीन में पूछा है। देखो क्या है ऑप्शंस देखते हैं, inn, club, motel and hostel. तो देखो जैसे ही हम इन चार ऑप्शंस को देखते हैं हमको ये पता चल जाता है कि ये होटल से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उनका एक ग्रुप है, और अब हमको इनमें से जो लीस्ट लाइक है उसको हमको निकालना है, वो हमारा आंसर होगा। तो देखो इन, मोटल एंड हॉस्टल, इन तीनों में ही हम ठहर सकते हैं, रुक सकते हैं, इनमें हर चीज़ की सुविधा होती है। जैसे कि हम अपने घर में रहते हैं, खाना पीना, सोना, फ्रेश होना, बाथरूम वगैरह, ये सारी चीज़ें होती हैं, राइट। लेकिन क्लब में ऐसा नहीं होता है, क्लब में हम रुक नहीं सकते हैं, ठहर नहीं सकते हैं, राइट। क्लब एक अलग चीज़ है। तो देखो ऑप्शन नंबर ए, सी और डी ये किस चीज़ की क्लास बना रहे हैं, किस चीज़ का ग्रुप है कि जहाँ पर हम स्टे कर सकते हैं कुछ दिन के लिए। ये ऐसी चीज़ों का, ऐसी बिल्डिंग, ऐसी चीज़ों का, ऐसे प्लेसेस का ये एक ग्रुप है। लेकिन क्लब क्या है, क्लब में हम स्टे नहीं कर सकते हैं, हम कुछ देर के लिए ही जा सकते हैं एंजॉयमेंट के लिए। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number B, it will be our correct answer, right. ये इसने एफ कैट वन टू थाउजेंड थर्टीन में पूछा था। चलिए दसवां क्वेश्चन देखते हैं जो कि इसने एफ कैट वन टू थाउजेंड थर्टीन में पूछा है। देखते हैं क्या बोल रहा है, क्या ऑप्शंस दिए हैं उसने। Canoe, dinghy, yacht and igloo. तो देखो यॉट ये एक बोट होती है, डिंगी ये भी एक बोट होती है, डिंगी ये छोटी वाली बोट होती है, जैसे आपने देखा होगा राफ्टिंग के लिए लोग जाते हैं। कैनोए, कैनोए देखो एक छोटी वाली लंबी वाली नाव होती है, जैसा कि आपने देखा होगा श्रीनगर में होती है वो लंबी लंबी नाव, देखते हो ना आप सीनरीज में देखते हैं, जो कैलेंडर्स वगैरह में जो सीनरीज बनी होती है उनमें लंबी लंबी पतली पतली जो नाव होती हैं, जो श्रीनगर में देखते हैं हम वहाँ पर लेक्स वगैरह में, इस टाइप की जो बोट होती है उसको कनोए बोलते हैं। और इग्लू क्या होता है, इग्लू बर्फ़ का बना हुआ एक घर होता है जो कि पोलर रीजन में बना होता है। बर्फ़ का ही हम घर बना देते हैं, वो बर्फ़ पिघलती नहीं है तो उसको हम जोड़ते हुए चले जाते हैं, वो जुड़ती हुई चली जाती है और उससे जो घर बनता है जो झोपड़ी टाइप की बनती है, छोटी सी झोपड़ी टाइप की बनती है, कोई ऐसा बिल्डिंग नहीं बनती है, बंगला नहीं बनता है, तो उसको हम इग्लू बोलते हैं, राइट। तो देखो इस क्वेश्चन में जो ग्रुप बन रहा है, जो कैटेगरी बन रही है, वो किसकी बन रही है, वो टाइप ऑफ बोट्स की बन रही है। ऑप्शन नंबर ए, बी और सी ये बोल रहे हैं कि भाई हम एक ग्रुप बना रहे हैं, हमारा एक ग्रुप है जो कि टाइप ऑफ बोट्स का है, लेकिन ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है कि नहीं मैं तो भाई बर्फ़ का घर हूँ, तो ये इसमें मैच होगा क्या, नहीं। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option number D is your answer, ठीक है। तो देखो ऐसे करने के आपको तीन नंबर मिलेंगे AFCAT में। चलिए और आगे क्वेश्चन देखते हैं और आपको अच्छे से इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और देखो यदि आप इसी टाइप के वीडियोस और चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, यदि आपको ज़रूरत होगी then I will definitely provide you, और नहीं होगी तो कोई बात ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं जो कि इसने AFCAT 2 2012 में पूछा है। देखो क्या है options, kiwi, eagle, emu and penguin. तो देखो कीवी क्या होता है, कीवी एक ऐसी बर्ड होती है जो न्यूजीलैंड में पाई जाती है, जो उड़ नहीं सकती है, राइट। ये दौड़ते तो बहुत तेज हैं लेकिन उड़ नहीं सकते हैं, ये जैसे जंगली मुर्गी होती है ना उस टाइप की होती है। और ईगल तो आपको पता ही है। और ईमू क्या होता है, ये देखो ऑस्ट्रिच की तरह होता है, शुतुरमुर्ग की तरह होता है, राइट। ये भी बहुत तेज़ी से दौड़ता है लेकिन उड़ नहीं सकता है। और पेंगुइन क्या होता है, ये तो आपको पता ही है, ये समुद्र के किनारे पर रहने वाली आ, ऐसी बर्ड हैं जो उड़ नहीं सकती हैं, ओके। तो देखो कीवी कैसी बर्ड है जो कि तेज़ी से दौड़ सकती है लेकिन उड़ नहीं सकती। ईमू कैसी बर्ड है जो तेज़ी से दौड़ सकती है लेकिन उड़ नहीं सकती। और पेंगुइन कैसी बर्ड है जो कि उड़ नहीं सकती, राइट। और ईगल कैसी बर्ड है जो कि बहुत बढ़िया तगड़े से उड़ सकती है, राइट। तो देखो इस क्वेश्चन में जो ग्रुप बन रहा है वो कैसी चीज़ों का बन रहा है, ऐसी बर्ड्स का ग्रुप है जो उड़ नहीं सकती, ओके। और इनमें से एक बर्ड ऐसी है जो उड़ सकती है, वो कौन सी है, ऑप्शन नंबर बी ईगल। तो हमारा बताओ आंसर क्या होगा, option number B will be our correct answer, right. ये AFCAT 2 2012 में पूछा है। अब चलिए अगला वाला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 जो कि AFCAT 2 2012 में पूछा है। देखो क्या है ऑप्शन, सबसे पहले हमको ये चार ऑप्शन स्कैन करने हैं, रानीगंज, झरिया, बोकारो एंड बड़ौदा। तो देखो रानीगंज में है कोल माइंस, ठीक है, यहाँ पर कोल की खदानें हैं। और रानीगंज कहाँ पर है, यह है वेस्ट बंगाल में। और झरिया, झरिया में भी कोल की खदानें हैं, ये कहाँ पर है, ये है झारखंड में। और बोकारो में क्या है, बोकारो में भी कोल की खदानें हैं और ये कहाँ पर है, ये भी झारखंड में है। और बड़ौदा कहाँ पर है, ये गुजरात में है और यहाँ पर कोल की खदानें नहीं है, ठीक है। तो देखो इस क्वेश्चन में किस तरीके की ग्रुपिंग बन रही है, ये ऐसी जगहों की क्लास है, ऐसी जगहों का ग्रुप बन रहा है जहाँ पर कोल माइंस हैं, कोल की खदानें हैं। लेकिन बड़ौदा में कोल की खदानें हैं क्या, नहीं। तो देखो ये इस ग्रुप की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है क्या, नहीं। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option number D which is Baroda, ठीक है। तो देखो ये हैं प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए Odd One Out से related very very important questions. और AFCAT की स्पेशलिटी ये होती है कि इसके as it is questions repeat भी होते रहते हैं और आपको ये भी पता चल गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस हैं ये, और आपको पता चल जाएगा कि आप कहाँ पर स्टे करते हैं, कितने दूध में हैं, कितने पानी में हैं और आपको कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस को एक्टिव कर लीजिए। Okay, so keep on studying, don't leave any stone unturned. I will give my best in your preparation and all the very best for your written examination in SSB. And that's all for today. Bye for now.